यहां उपस्तित माननी प्रधान मंत्री जी को मेरा साधत वड़ाम और हमारे ब्लोग सिवापुरी में आपका हार्दिक अभिनंदन एवन स्वागत है मेरा नाम चंदा देवी गाव का नाम रामपूर पोस्ट बर की ब्लोग सिवापुरी जीलावारारसी है मेरे समू का नाम राधा महिला सहन सहायता समू है जिसमें मैं अध्यक्ष हूँ मेरे ग्राम संग्ठन का नाम महादेव महिला ग्राम संग्ठन है जिसमें मैं इसी सदस्य हूँ मेरे परिवार में कुल पान सदस्य है समू से जुड़ने से पहले मेरी आर्थिक इस्तिती अच्छी नहीं थी इसलिए हमारे बच्चों का रहन सहन, उनका खान पान, उनकी सिच्छा व्यस्था देखने में मुझे काफी कठिलाईयों का सामना करना पड़ा एक दिल कुछ दीदिया हमारे पास आई, उन्हों में हमने समू के बारे मी बताया और हमें समझाया कि समू के माध्यम से हम जुर कर कैसे अपने आर्थिक रोजगार को बढ़ा सकते हैं और अपने आर्थिक इस्तिती को सुधार सकते हैं फिर हम समू में जुड़े इस प्रकार जब हमारे समू में 15,000 रुपए आर्यव की राशी आई तो उसे हमने लेकर खेती की शुरुवात की सबजी की खेती से मुझे 30,000 रुपए का इंकम हुआ जिससे की मैंने 15,000 रुपए अपना जिर्ट चुकाया और 15,000 रुपए के मुझे बचत हुई फिर इसके बाद हमारे समू में जब CIF की राशी आई एक लाख 10,000 रुपए वहां से हमने एक लाख रुपए उठाया और रहनी खेत के तोर पे ले लिया फिर उसमें मैंने धान की खेती की फिर उस धान की खेती से मुझे सीधे 35,000 रुपए का लाब हुआ इस तरह मैं अपना काम खेती से करती गई और मैं मेरी आर्थिक इस्तिती में काफी सुधार आया पालंग पोशड और उनकी सिच्छा ब्यस्था में भी काफी बदलाव आया फिर एक दिन हमारी मुलाकात हमारी मंजुद जी जो हमारे ब्लॉक की बीम्म है उनसे हुई उन्होंने हमें बैंक सकी के कारे के बारे में बताया फिर उन्होंने हमें बैंक सकी का कारे अच्छी तरह से संजाया और बैंक सकी के रूप में मेरा चयान भी किया फिर मैं इन्यन बैंका फिंद्या बर्की में बैंक सकी के रूप में कारे करने लगी फिर यहां से मेरी आर्थिक स्थिती में और सुधा अपनी अलग पहचान बनी बैंक सकी के रूप में फिर मेरी खेती के माध्यम से और मेरी बैंक सकी के माध्यम से एक साल का मेरा 1,30,000 रुपे का बचत हो जाता है तो इस तरह से मैं आत्मनिर्भर बनने के साथ मेरी अपनी एक अलग पहचान बनाई इसका पूरा श्रे मैं मानेनिय प्रधान मंत्री जी को देना चाहती हूं कि उनके माध्यम से हमें आत्मनिर्भर बनने का जो सवभागय प्राप्त हुआ उसके लिए हम उनको कोटी-कोटी धन्यवाद देना चाहते हैं और मैं उनसे आगे ऐसे ही अनुरोत करना चाहूंगी कि वो महिला ससक्ती करण के लिए और भी काई सारी योजनाय लेकर आएं जिनसे कि हमारी छेत्र की महिला आएं इनसे जूड कर लाभान्यत होकर आत्मनिर्भर बनने का प्रयास करें धन्यवाद जय हिन जय भारत चंदा देवी जी आपकी पढ़ाई क्या हुई है प्रयास करते हैं इस वज़य से जो हम आज हासिल कर पायां सर यह हमारा सौभाग्य है कि हम आपके सामने उपस्तित हैं सर और आपके सामने दो बाते बोल रहें सर यह हमारे लिए बहुत बड़ी गर्व अरे यह सम मैला इतालिय बजाएगी अच्छा चन्दादेवी जी बच्चे क्या पढ़ते हैं सर अभी मेरी बिटिया कच्छा सात्री में सर और हमारा बेटा अभी कच्छा तीन में है सर क्या सोचा है बच्चों को क्या पढ़ा होगी सर अगर हमारी आर्थी की स्थिती अच्छी रही तो हम उनको बहुत अच्छे से अच्छे कॉलेज में डालना चाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी करवना चाते हैं और अभी अच्छा पढ़ते हैं कि पैसे ही नई सर पढ़ते हैं सर वना मा सखी मंदर चलाती हैं वो सेल्फ हेल्फ गुर्प में काम कर रही हैं वो बैंक सखी बन गई हैं सब कुछ देखते हुए करते हैं सर, अपने बच्चों का भी ध्यान रखते हैं, अपने परिवार का भी ध्यान रखते हैं, सर, अपनी ममी जी का भी साथ रखते हैं, ध्यान रखते हैं, और साथ साथ अपनी सर गाव की महिलाओं का भी ध्यान रखते हुए, हमारा जो करते हु कि मैं देश में गाओं में आप जैसे परिवार की जो माताई बेहने हैं इस देश में दो करोड दो करोड माताओं बेहनों को मुझे लगपती बनाना है तो आपकी बात जब सुनेंगे न तो लोगों को विश्वात हो जाएगा यहां लगपती दीदी बन सकते हैं सर यह कहने की बात नहीं है हम लोग बोल नहीं पाते हैं हमारी तरह बहुत सारी दीदिया हैं सर जो समु के माध्यम से जुड़कर आत्मनीवर बनी हैं लगपती दीदी बनी हैं सर यहां बोलने को हर किशी को मौका नहीं मिलता सर यह हमारे बहने हैं जो लगपती दीदी बनी ह कर सकते हैं क्या बताइए सर करेंगे पूरी तरह देखिए हमारे देश में आजकल शादी व्याह होते हैं तो खड़े-खड़े खाने का रिवास शुरू हो गया अब तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा ना इसलिए थाली बर देते हैं और फिर आधा चोड़ देते तो खाना बरबाद हो जाता है किसी के घर में जन्मदीन है तो अभी खाना बरबाद हो जाता है अगर आपके self-help guru की बहने उनको परोसना कैसे उसके training हो जाए उनके अच्छे कपड़े हो जाए फिर वो हाथ में मोजे बोजे पहन करके दस्तक पहन करके परोसने के लिए जाए ऐसे लोगों है तो खाना तो बचेगा ही बचेगा जो लोग आते हैं उनको भी अच्छी सर्वीस मिल जाएगी आपकी बहनों को कमाई हो जाएगी और जब भोजन समार में जाते हैं तो घर जाते समय वो भी कहें के ने ने भी आप भी बच्चों के लिए थोड़ा ले जाएए तो घर में नुट्रेशन का प्राब्लम भी सोल हो जाएगा तो मैं समगता हूँ एक ऐसा काम है कि जो लोग खाना खराब करते हैं फैंक देते हैं अगर परोस्नी की विवस्ता नियम से बन जाए तो बहुत कुछ बच सकता है जाए तो आसा काम कर सकते हैं आपको बेहने कर सकती हैं सर तो सब को ट्रेन करोगी आप जी सर बिल्कुल और मैं भी योगी जी को बताता हूँ कैसे लोग जो अपना समारूप करें तो आप जैसे लोगों को बोलाएं और वो परोस्ना का काम सबालें आपके गाऊं में स्व rigorousता का अभियान का कुछ्छ होती है लोग जी सर करते हैं सर जगा जगा के लिए हैं कुडा उस्चे पीकते हैं सर फिर वहाँ से गाड़ी आती है ग्राम-पंचाय favorite के बनी है एक हो वहां पर लेकिन उसमें खाद बनाना खेत में उप्योंग करना ऐसा कुछ हो रहा है क्या है जिसा शुरुआत हुई है सर, अभी थोड़ा समय लगेगा सर, किसी चीज की शुरुआत होती है सर, तो उसको बनने में थोड़ा समय लगता है, अभी तो शुरुआत हुई है सर, धीरे धीरे हो जाएगा बेस्था अचाहिए आप पशुपालन करते हैं आपके हाँ, जी सर, तो मालूम है यह अमूल वाला डेरी वाला दूद लेता है भी, वो पैसे ज़्यादा देता है पता है, वो पता नहीं है, चलिए चन्दा जेविए आपने बहुत अच्छा बता दिया, बहुत बदाए आपको जादी आपनों को आमों वीडियो टी भल ले गिला, तेबे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करेब को जमा भी बुलनतो नहीं